Hello guys, welcome back to my channel. Guys, आज एक ऐसी रेमडी आपसे शेयर कर रही हूँ, बहुत ज़्यादा पावरफुल रेमडी आपसे शेयर कर रही हूँ, जो सफ़ेद बालों में इंस्टेंट कलर देती है, साथ ही आपके बालों का टूटना झड़ना बंद कर देती है, आपके बालों को लंबा बनाती है। फ्रेंड्स देखिएगा, ये जो आप आयरन की कढ़ाई में देख रहे हैं, ये है तिल का पाउडर और तिल के पाउडर को मैंने पूरी रात के लिए इस तरीके से छोड़ दिया था, या थोड़े से पानी में डालकर, और ओवरनाइट छोड़ने के बाद ये देखिएगा सूख सा गया है, कुछ आपको इस तरीके का दिखाई दे रहा होगा। ये आपके सफ़ेद बालों में जो कलर देता है बहुत ज़्यादा डार्क देता है। इसके बाद मैंने ली है चुकंदर यानी कि बीट रूट। बीट रूट से हमारे बाल में जो कलर आता है वो ब्लैक कलर देता है, क्योंकि आयरन होता है बीट रूट में, आयरन की कढ़ाई होती है। और तिल जो होते हैं, तिल भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। जिन लोगों के भी बाल लंबे नहीं हो रहे हैं वो तिल का प्रयोग करेंगे, खाने में तिल का यूज़ करेंगे। सफ़ेद तिल और काले तिल आप दोनों खाने में यूज़ कर सकते हैं। साथ ही आप जो है इसका पाउडर लगाते हैं, अगर आपके सफ़ेद बाल जड़ से काले होना स्टार्ट हो जाते हैं, ये हंड्रेड परसेंट वर्क करती है फ्रेंड्स। इस तरीके से आपको चुकंदर के पानी में इसको तिल के पाउडर को अच्छे से मिक्स कर देना है और आपको इसमें डालनी है कॉफ़ी। देखिएगा कॉफ़ी तो ज़रूर से आप हर एक पैक में इस्तेमाल किया करें। इसके बाद आपको आयरन की कढ़ाई में इसे इतना पकाना है कि आ, ये हाफ से भी कम रह जाए। हमने एक गिलास पानी लिया था, उसे हमने जो है हाफ रहने तक पकाना है, इतना पकाना है कि ये कम रह जाए इसकी क्वांटिटी। अब देखिएगा, आप देख रहे हैं धीरे धीरे इसका कलर जो है चेंज होना स्टार्ट हो जाएगा। और इसके बाद देखिएगा फ्रेंड्स, आप इसके अंदर चुकंदर के पत्ते भी डाल सकते हैं फ्रेंड्स, वो भी बालों को बहुत ज़्यादा काला बनाते हैं, घना बनाते हैं, लंबा बनाते हैं और ये आपके बालों को बहुत तेज़ी से कलर देता है। ये देखिएगा फ्रेंड्स, इस तरीके से हमारा इतना थिक हो चुका है और इसे ही आपको एज अ हेयर मास्क अपने बालों में लगाकर छोड़ देना है। आप जो है इसे अपने बालों में लगाइए एज अ हेयर मास्क। अगर वीक में आप इसका इस्तेमाल एक से दो बार करेंगे तो आपके सफ़ेद बाल जो है जड़ से काला होना स्टार्ट हो जाएंगे और जो नए बाल आएंगे वो भी आपके काले होना स्टार्ट हो जाएंगे। ध्यान ही आपको ध्यान रखना है, आपको आंवले की डाइट लेनी है खाने में और तिल का प्रयोग करना है। अगर आप आंवले की डाइट लेते हैं खाने में तो आपके जो है 55 की एज में भी सफ़ेद बाल जड़ से काले हो सकते हैं। खासकर आपको खाने की डाइट और ये जो आप रेमडीज़ होती हैं ये अगर आप लगाते हैं तो आपके बाल नेचुरल तरीके से काले हो जाएंगे। और डिपेंड करता है आपके हेयर जो क्वालिटी है उस पर कि आपके बालों में कितने दिनों में कलर आता है। I hope आपको वीडियो रेमडी जानकारी अच्छी लग रही है।